एक छोटा सा क्वेश्चन करना चाहूँगी, ऐसा कौन सा फल है जिसके साथ साथ फ्रूट का भी मजा लेते हैं और ड्राई फ्रूट का भी मजा लेते हैं? और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने। गर्मियों में हमें फ्रूट्स खाना बेहद पसंद आता है और हमें सीजनल फ्रूट्स खाने भी चाहिए, चाहे हम शेक बनाकर पिएं या हम काट कर ऐसे ही खाएं। सैलेड और फ्रूट तो हमें खाने से ज़्यादा यूज़ करने चाहिए गर्मियों में। जैसे कि गर्मियों में बच्चे धूप में जब स्कूल या कोचिंग से आते हैं, उन्हें फ्रूट्स और सैलेड आप सामने देते हो, उनका मन खुश हो जाता है। आप खाना खाने के लिए कहते हो तो शायद वो मना कर देते हैं। तो फ्रूट्स खाना बहुत ज़रूरी है, ये बात तो यहाँ तक ठीक है, लेकिन अनजाने में हम जो गलती करते हैं आज के बाद वो गलती आप कभी नहीं करेंगे। जैसे कि खरबूजा हमारे घर में आता है, किसी भी टाइप का खरबूजा हो, लेकिन प्रकृति ने खरबूजे के साथ, फ्रूट के साथ हमें ड्राई फ्रूट भी गिफ्ट के तौर पर दिया है, जिस ड्राई फ्रूट को हम अनजाने में डस्टबिन में फेंक देते हैं। ये बहुत बड़ी गलती करते हैं। डस्टबिन में फेंकना हमारा इसलिए होता है कि इसे कौन साफ करेगा, चलो साफ कर भी लिया तो इसे धूप में कौन सुखाएगा, धूप है नहीं, चलो सुखा भी दिया तो इसे छीलेगा कौन। तो ये सारी प्रॉब्लम को देखते हुए आप फेंक देते हो। तो आज के बाद इस वीडियो को देखने के बाद मुझे पता है आप ये कभी नहीं फेंकोगे, क्योंकि मैं आपको इतने सरल तरीके आपको बताऊंगी कि कैसे इसे साफ करें, इसे कैसे हम इसकी प्यूरी बनाएं और कैसे हम यूज़ करें। और अगर किसी वजह से हम रोज़ रोज़ यूज़ नहीं कर पा रहे, क्योंकि खरबूजा तो रोज़ आ रहा है, लेकिन ये इतनी सारी करेंगे क्या, तो उसके लिए इसे स्टोर कैसे करें, हम होटल जैसी रेसिपी, रेस्टोरेंट जैसी रेसिपी घर में कैसे बना लें।
तो चलिए इसको हम कैसे साफ़ करें पहले तो फटाफट वो बताती हूँ। फ्रिज में मेरे पास पहले से भी रखे थे एक दिन पहले के, अब ये भी मैंने ले लिए। इनको फटाफट से एक मोटी जाली से आप यूँ रगड़ दीजिए, आप देखेंगे ये फटाफट से साफ़ हो जाएंगे। किसी भी क्वालिटी का मेलन हो, लेकिन सीड्स तो सभी के अंदर होता ही है। प्रकृति ने हमें इतना कुछ दिया है, लेकिन कई बार हम इतना जो वेस्ट करते हैं उससे बहुत दुख होता है। तो यहाँ देखिए मिनटों में साफ हो जाता है। नल के नीचे आप इसको पूरा साफ कर लीजिए, बदबू ना आने दीजिए, चार छः दिनों का इकट्ठा मत कीजिए, बस एक या दो दिन का निकालिए, एक दो खरबूजे का, और इस तरीके से साफ कर दीजिए। ना तो आपको छीलने की ज़रूरत है, ना इसे सुखाने की ज़रूरत है, कोई झंझट ही नहीं है। इससे आप क्या-क्या कर सकते हो आपने सोचा भी नहीं होगा। अनजाने में आप बहुत बढ़िया चीज़ बना रहे हो। आपको पता है ना, ये सीड्स बहुत हेल्दी होते हैं। आजकल जो भी सीड्स हैं वो सुपर फूड है हमारी हेल्थ के लिए। तो चलिए ये मैं बताती हूँ अब इसका करना क्या है। ये सीड्स मैंने अलग किया है, ये सब अलग कर दिया है। अब इन सीड्स को लेते हैं एक कटोरी में और इसे हम मिक्सी के जार में डालते हैं। इसे काफ़ी हद तक हमने साफ कर दिया है, कुछ जरा से उसका पल्प रह भी गया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप बिल्कुल मत डरिए, ना ही इसे छीलने की ज़रूरत है। बस आप एक मिक्सी के जार में डालिए, थोड़ा सा पानी और ऐड कर दीजिए, दूध नहीं बस पानी। यहाँ पर मिक्सी में मैंने ये सब डाल दिए हैं। इसमें मैं डाल रही हूँ आधा एक कप करीब पानी और इसे ग्राइंड कर लूँगी मैं। अब आप देखेंगे जो कमाल, उससे हैरान हो जाएंगे। और ये सब कहाँ यूज़ होगा, कैसे यूज़ होगा, और आज यूज़ नहीं कर रहे हैं तो हम आगे कैसे इसका यूज़ करेंगे, सारा सब कुछ है इस वीडियो के अंदर, बहुत कुछ है इस वीडियो के अंदर जो मैं आपको बताने वाली हूँ। आपको कहीं ये वीडियो नहीं मिलेगा, आपको ये ट्रिक कहीं नहीं देखने को मिलेगी। आप खुद जब बनाएंगे खुद हैरान हो जाएंगे।
ग्राइंड करने के बाद छानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसके सारे छिलके हमें फेंकने हैं। जिस तरीके से होटल्स के मेन्यू में आपने नोटिस किया होगा कि कैश्यू नट डले हैं, बादाम डले हैं, इसी तरीके से कहीं ना कहीं आपने ज़रूर पढ़ा होगा ग्रेवी इन मगज़। तो ये मगज़ वही है जो पाँच सात सौ रुपये किलो हम ड्राई फ्रूट के शॉप पर खरीदने जाते हैं, तो उसी की हमने ये ग्रेवी तैयार कर ली।
हमने देखिए कितना बढ़िया पेस्ट अनजाने में बना लिया है। ये देखिए इसके छिलके बिल्कुल अलग हो गए हैं और ये जो पेस्ट है वो बहुत बढ़िया तरीके से तैयार हो गया है। ना तो आपको सुखाने की ज़रूरत पड़ी, ना छीलने की ज़रूरत पड़ी, क्योंकि इसी चीज़ से हम डरते थे अभी तक, कौन छीलेगा कौन सुखाएगा। ये देखिए थोड़ा सा पानी मैं और भी डाल देती हूँ। इस जार में भी काफ़ी सारा पेस्ट लगा हुआ है और मैं इसे पूरा का पूरा निकाल देती हूँ। अब जो नीचे छन्नी में देख रहे हो आप, ये कचरा है, मतलब इसका बीजों का छिलका है, इसे आप वेस्ट कर लीजिए। अब जो आपके पास इतना बड़ा कटोरा है, इससे कम से कम आपकी दो सब्जियां, मतलब आपने अगर पनीर की सब्जी बनानी है, साथ में कोई और शाही सब्जी बनानी है तो वो बन सकती है, क्योंकि ये दो खरबूजे का पेस्ट है। अगर आपको आज नहीं बनाना है तो आप क्या करेंगे, और हाँ इसका और भी यूज़ बताती हूँ। सब्जियों की, जैसे हम काजू की पेस्ट डालते हैं वो तो आप यूज़ करोगे, मैं दिखा रही हूँ आपको मैंने कैसे सब्जी के अंदर इसको यूज़ किया है। उसके बाद अगर इसमें यूज़ नहीं कर रहे तो आप अगर शेक बना रहे हो, कोई मैंगो शेक बना रहे हो या किसी कुल्फ़ी को बना रहे हो, किसी में आपको गाढ़ा पेस्ट चाहिए इसका, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। अगर आपको उसमें यूज़ नहीं करना है, आपको लगता है कि नहीं सब्जियों के लिए बेस्ट है, मैं और किसी में यूज़ नहीं करूँगा, क्योंकि अपनी अपनी सोच है। कई लोग कहते हैं कि खरबूजे को दूध के साथ मत यूज़ करो, लेकिन डॉक्टर तो सलाह देते हैं कि खरबूजे का शेक पियो। मैंने खुद पिया है बच्चों के टाइम, तो ऐसा नहीं है, अपनी अपनी सोच है, आ, ये आपकी चॉइस है। अगर आप दूध के साथ खरबूजा नहीं लेते तो शेक में मत लीजिए, बादाम के शेक में आप डाल सकते हो, वेनिला आइसक्रीम में आप इसको यूज़ कर सकते हो, पर आपको कुछ भी यूज़ नहीं करना है, आपको आगे आने वाले दिनों में यूज़ करना है तो इसको आइस ट्रे में जमा दीजिए। आइस ट्रे में जमाने के बाद आप इसको फ्रीजर में से निकाल कर एक जार में भर के रख दीजिए। जब भी आपको मन करे, कुछ भी मेहमान आ रहे हैं तब आपको रिच ग्रेवी बनानी है, आप तीन से चार क्यूब्स उठाइए और इसके अंदर डाल दीजिए। चॉइस आपकी है, इस समय कंजूसी बिल्कुल मत कीजिए। पाँच छः कम से कम क्यूब्स डालेंगे ना एक सब्जी में, आपकी सब्जी इतनी लाजवाब बनेगी, आप खुद हैरान हो जाओगे। तो एक बार इस ट्रिक को करके देखिए। आप क्यूब्स को निकालेंगे, जब यूज़ करेंगे तो थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा, वापस यही पेस्ट बन जाएगा और उसी पेस्ट को आप सब्जी में यूज़ करके एक बढ़िया सी ग्रेवी वाली सब्जी बना सकते हैं।